प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल स्टडी विद प्रदीप पे। आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ यूपीएसआई की लेटेस्ट न्यूज़ है। यूपीएसआई में जैसा कि मैंने आपसे बहुत पहले कहा था कि अब सरकार खेलेगी टेंडर टेंडर, और वही हो रहा है। सरकार अब टेंडर का गेम खेल रही है, यानी जो हमारा आयोग है इतना बड़ा कामचोर है कि वो अब टेंडर का एक विज्ञापन लेकर के, टेंडर को लेकर के अब उलझाया पड़ा हुआ है। अभ्यर्थी परेशान होते चले जा रहे हैं और टेंडर का खेला खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। लगातार टेंडर में भी वृद्धि होती चली जा रही है। यूपीएसआई 2020 की विशेष नोटिफिकेशन और विशेष जानकारी के साथ मैं उपस्थित हूं और मैं आपसे कहूंगा कि आप पूरा वीडियो जरूर देख के जाइएगा, बहुत सारी चीज़ें आपके काम की हैं। तो यहाँ पे अभ्यर्थियों को लगा बड़ा झटका, आयोग की नौटंकी जारी है। सत्य और सटीक चीज़ों को मैं बताने जा रहा हूँ, वक्त बिना गंवाए मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ। आर ओ आर ओ 2020 का नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है, जब आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। उसके लिए हम लोग प्रिपरेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं आर ओ आर ओ 2020 के लिए, और साथ में एन टी पी सी इसके एक प्रैक्टिस सेट हम लेके आएंगे जो सबके लिए प्रैक्टिस सेट होगा, जो आपके लिए निःशुल्क होगा। बात अभी कर लें आर ओ आर ओ की, एक अक्टूबर से उसकी क्लास आपकी स्टार्ट होने वाली है। फ्री क्लासेस होंगी आपके लिए पूरे, मतलब आपको कोई भी एक भी पैसा पेड नहीं करना है, बस आपको विजिट करना है, देखना है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं आर ओ आर ओ 2020 तो आप क्या काम करिए, सबसे पहले यहाँ पे जाकर के कमेंट कर दीजिए। नंबर नीचे दिया गया है eight double zero four one zero nine nine eight nine पे आप कमेंट कर दीजिए। कमेंट करके आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हाँ, बात कर रहे हैं कि सबसे पहले हम यहाँ पे जीएस का वो सेक्शन उठाएंगे जो आपके यूपीएसआई के लिए महत्वपूर्ण होगा। जैसे कि हम सबसे पहले संविधान पढ़ने जा रहे हैं जो यूपीएसआई के लिए महत्वपूर्ण होगा। हिंदी का वो सेक्शन करने जा रहे हैं जो संविधान के लिए भी महत्वपूर्ण होगा। छः चैप्टर जो हिंदी के यहाँ आते हैं संविधान, उसमें भी यूपीएसआई में भी महत्वपूर्ण होंगे, तो वहीं से हम स्टार्ट करेंगे ताकि एक तीर से दोनों निशाने आसानी से साधे जा सकें। अब बात करते हैं यहाँ पे दरोगा भर्ती के लिए तय नहीं हो पा रही हैं एजेंसियां। एजेंसियां क्यों नहीं तय हो पा रही हैं, इसका बड़ा सबसे बड़ा खेला ये है कि एजेंसियों के साथ बहुत बड़ा खेला होता है। ठीक है, टीसीएस दो बार से पेपर करा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी वो एजेंसी तय नहीं हो पा रही। देखिए क्या है, अब सत्रह तारीख लास्ट डेट दी गई थी, फिर डेट बढ़ा दी गई है। इस प्रकार से कई बार से नौटंकी की जा रही है, लगभग दो महीने तीन महीने इस तरह से काट दिए गए। उससे पहले से छः महीने पहले से वैकेंसी आ रही, डेढ़ साल हो गए वैकेंसी आते आते। लेखपाल की तरह इसकी भी स्थिति बड़ी ख़राब है। तो नागरिक पुलिस के सब इंस्पेक्टर पीएसी में प्लाटून कमांडर और अग्निशमक विभाग में अग्निशमक द्वितीय अधिकारी के 6130 पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा एजेंसियों का चयन नहीं हो पा रहा है। टेंडर की शर्तें पूरी न हो पाने के कारण प्रक्रिया बार बार आगे बढ़ानी पड़ रही है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड ने एक बार फिर टेंडर की तिथि बढ़ाकर तेईस सितंबर कर दी। टेंडर की तिथि फिर आपकी तेईस सितंबर कर दी गई है और तेईस सितंबर से मैं बता रहा हूँ 99.99% ये बढ़ा करके एक अक्टूबर तक कर दी जाएगी। देखते रहिएगा खाली। सीधी भर्ती 2019 की इस प्रक्रिया में कुल पदों की संख्या 5623 पद सब इंस्पेक्टर के चार चार सौ चौरासी पद प्लाटून पीएसी कमांडर और 23 पद अग्निशमक द्वितीय अधिकारी के हैं। बोर्ड की परीक्षा एजेंसियों ने चयन के लिए पहले 23 सितंबर तक टेंडर आमंत्रित किया था, फिर 23 अगस्त तक टेंडर आमंत्रित किया था, फिर इसकी तिथि बढ़ा करके 28 अगस्त की गई। 1 सितंबर से जब टेंडर खोला गया तो टेंडर दो ही टेंडर पड़े। इस कारण बोर्ड ने दोबारा टेंडर आमंत्रित करना पड़ा। अगली तिथि पंद्रह सितंबर तय की गई थी। दो दिन बाद सत्रह सितंबर का टेंडर खोला गया तो भी दो ही फार्म प्रस्तावित आए थे। इस बोर्ड ने बार बार टेंडर की तिथि बढ़ानी पड़ रही। जानकारी के अनुसार जानकारी के अनुसार बोर्ड के अपर भर्ती सचिव और आईजी विजय भूषण की तरफ से अब अगली तिथि तेईस सितंबर तय कर दी गई। बोर्ड के टेंडर ओपनिंग कमेटी अब 24 सितंबर को फिर टेंडर खोलेगी। इसके बाद आगे का निर्णय लिया जाएगा। यानी 24 सितंबर को फाइनल निर्णय आपका आएगा कि आपकी डेट फिर बढ़ाई जाएगी या कोई टेंडर आ जाता है। इस प्रकार से आपके लिए एक बड़ा दुखद घटना है कि लगातार टेंडर बढ़ाया जा रहा है, वरना अब तक अगर फॉर्म आ गया होता तो आपके दिसंबर लास्ट तक, जनवरी के फर्स्ट वीक तक आपका पेपर हो जाता। जितना इधर डेट टलेगी उतना चल करके आपके लिए उधर समस्या पेपर की डेट टलती जाएगी। लेकिन मैं आपसे कहूँगा आर ओ आर ओ का बैच ज्वाइन करिए, जिसमें हम संविधान से ही शुरू करेंगे, जीएस का सेक्शन संविधान से शुरू करेंगे, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। फ्री है, आपको ज्वाइन करने में कोई नुकसानदेह नहीं है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा, आप चैनल के साथ जुड़ेंगे भी और आर ओ आर ओ का बैच का आनंद भी लेंगे। तो फिर हम लोग मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।